दोस्तों, आज को जो मैटर मैं डिस्कस करने वाला हूँ वो होता है जैसे हस्बैंड और वाइफ के बीच में जिस तरह का रिलेशन होता है, इस जो गाड़ी का जो कंपोनेंट है इसका बीच में भी इसी तरह का रिलेशनशिप होता है। जैसे हस्बैंड और वाइफ झगड़ते रहते हैं, लेकिन दोनों को एक साथ ही काम करना है अगर संसार में आपको रहना है तो कोई अलग होकर चल नहीं सकता है। तो आज को भी बात करेंगे उसी मैटर पे जो है अपना अपना गियर बॉक्स, ठीक है, गियर और स्पीड के बारे में, दोनों एक दूसरे छोड़ के चल नहीं सकता है। मैं बात कर रहा हूँ मैनुअल गियर के। तो आज को डिस्कस करेंगे गाड़ी में कौन सा गियर में कौन सा स्पीड होना चाहिए, उसके बारे में डिटेल्स में बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये है मेरा गाड़ी का फाइव स्पीड मैनुअल। फाइव स्पीड की है, वन दो तीन चार पाँच और यहाँ पर है रिवर्स। तो इसमें क्योंकि पाँच गियर है तो इसको बोला जाता है फाइव स्पीड मैनुअल। रिवर्स को कहीं भी पकड़ा नहीं जाता है। आज नया जो गाड़ी आ रहा है उसमें छः गियर भी रहता है तो उसको बोला जाता है सिक्स स्पीड मैनुअल। तो रिवर्स को कहीं पर भी काउंट नहीं किया जाता है। तो आप इससे पहले में मैं वीडियो बनाया हूँ, लेकिन एक बार आप लोग को समझा देता हूँ, ठीक है। अभी तीन और चार के बीच में हमेशा न्यूट्रल रहता है, ठीक है। गाड़ी को अगर फर्स्ट गियर में लगाना है तो आपको इधर ठेलोगे, फिर यहाँ आ गया, फिर आपको उसको ऊपर ठेलोगे तो ये फर्स्ट गियर में लग गया। फिर उसी तरह से देख सकते हो दो यहाँ पर है, तो मैं क्या करना है, दो को इस तरह से सेकंड गियर में लगाना है। और जहाँ आप इसको बीच में ठेल के छोड़ दोगे, जहाँ आके रुकेगा वो है तीन और चार के बीच में न्यूट्रल में, ठीक है। तो गाड़ी अगर कहीं पर रोक के रखते हो तो आपको न्यूट्रल में गाड़ी को रोक के रखना है। चलिए अभी बात करते हैं असल मुद्दे पे, गाड़ी का स्पीड कितना होना चाहिए कौन सा गियर में, ठीक है। अगर हम फर्स्ट गियर में चलाते हैं, ठीक है, अगर मैं क्या किया, क्लच को पूरा दबाया, गाड़ी को मैं फर्स्ट गियर में दिया, ठीक है, गाड़ी को फर्स्ट गियर देने आप गाड़ी को मैं ये फर्स्ट गियर में लगा दिया। अभी मैं क्या करूँगा, गाड़ी का स्पीड देखो, फर्स्ट गियर जो होता है ना वो बेसिकली जस्ट गाड़ी को स्टार्ट करने के लिए होता है। स्टार्ट करने का बोले तो जस्ट देखो, मैं अभी इंजन स्टार्ट है और गाड़ी को मैं फर्स्ट गियर में डाल के रखा हूँ। तो अभी मैं क्या करूँगा, क्लच को धीरे धीरे छोड़ूंगा और गाड़ी को मैं बढ़ाना शुरू करूँगा। आप देख सकते हो जब गाड़ी न्यूट्रल में रहता है या फिर फर्स्ट गियर में कोई भी जब मूवमेंट नहीं होता है तो गाड़ी का आरपीएम लगभग 800 के आसपास ही रहता है, ठीक है। अभी मैं क्या करूँगा, धीरे धीरे करके एक्सेलेटर को दबाऊंगा। जहां मैं एक्सेलेटर दबाऊंगा देखो ना आप आरपीएम स्पीड बढ़ जाएगा और गाड़ी का स्पीड भी बढ़ेगा। तो अभी गाड़ी का स्पीड आप देख सकते हो बिल्कुल भी जीरो में है, आरपीएम लगभग थाउजेंड नाइन हंड्रेड के आसपास। अभी मैं क्लच छोड़ रहा हूँ, आप देख सकते हो गाड़ी फिलहाल फर्स्ट गियर में है, ठीक है। अभी मैं क्या करूँगा, गाड़ी को मैं थोड़ा सा देखो बढ़ाना मैं शुरू किया, धीरे धीरे करके गाड़ी बढ़ रहा है। मेरे को यहाँ पर गाड़ी को थोड़ा सा मोड़ना है, ठीक है। गाड़ी का स्पीड देखो जस्ट मूव होना शुरू हुआ है, ठीक है। देखो गाड़ी जस्ट मूव हो रहा है, गाड़ी का स्पीड देखो आप अभी भी फ़िलहाल आपको जीरो में ही दिख रहा होगा, ठीक है।
ठीक है, अभी जहां आपका गाड़ी का स्पीड लगभग 10 किलोमीटर, ठीक है, 10 किलोमीटर पर आवर का जब आपका स्पीड आ गया तो आपको क्या करना है, आपको दूसरा गियर में लगाना है जो कि होता है सेकंड गियर। मैं इसे टाना, आप गाड़ी को देखो सेकंड गियर में लगा दिए, ठीक है। अभी यहाँ तो मैं फ़िलहाल बिल्डिंग के अंदर हूँ, 20 का ऊपर मैं जा नहीं पाऊँगा, ठीक है। तो ये मैं देखो अभी लगभग 20 के आसपास स्पीड है और मैं गाड़ी को सेकेंड गियर में लगा दिया हूँ। जब भी आपका गाड़ी का स्पीड लगभग 20 से 25 किलोमीटर तक है तब आप सेकंड गियर में रह सकते हो। सोच लो अभी आपका स्पीड फिर से बढ़ रहा है, आपका स्पीड 25 क्रॉस कर गया, तभी आपको क्लच दबा के फिर से गाड़ी को थर्ड गियर में देना है, ठीक है। थर्ड गियर में आप कब तक रहोगे? थर्ड गियर में तब तक रहोगे जब का जब तक गाड़ी का स्पीड आपका 40-45 तक चल रहा है, ठीक है। आप गाड़ी को थर्ड गियर में ही रखना, ठीक है। फिर आपको जहाँ 45 से ऊपर चला गया गाड़ी को फिर से क्लच दबाए, आप गाड़ी को फिर से फोर्थ गियर में लेके आ गए। फोर्थ गियर में गाड़ी तब तक चलेगा जब तक 55, लगभग 55 से लेकर 60 तक का स्पीड तक आप फोर्थ गियर में रह सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, ठीक है। यहाँ आपका 55 से 60 के ऊपर गाड़ी जा रहा है तो आपको फिफ्थ गियर में गाड़ी को लगा देना है और क्रूज करते रहना है। ये क्या होता है, जब भी हम लोग स्पेशली हाईवे पे जब भी गाड़ी चलाते हैं तो गाड़ी को कोशिश करो गाड़ी को फिफ्थ गियर में रखने के लिए, ठीक है। या फिर आप जो सा सिटी में ड्राइव करो तो थ्री और तीन और चार के बीच में आपको गाड़ी को गियर को रखना है, क्योंकि इस गाड़ी में जो स्पीड रहता है ना सिटी में 30-40 का आसपास जो स्पीड रहता है उसमें सबसे बेहतरीन माइलेज निकालने के लिए थर्ड गियर और फोर्थ गियर के बीच में आपको घूमते रहना है। जब भी गाड़ी रोकोगे तो सेकंड गियर में लाओ, फिर फर्स्ट गियर में लाओ, या फिर न्यूट्रल में सेकंड गियर में न्यूट्रल करके गाड़ी को रोक दो। फर्स्ट गियर गियर में जाने का बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है गाड़ी रोकने से पहले। इनफैक्ट आप किसी भी गियर से, ठीक है, पाँच चार तीन दो एक कहीं से भी आप सीधा न्यूट्रल में आके गाड़ी को ब्रेक दबा के रोक सकते हो। लोअर गियर में आके गाड़ी को रोकने का कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये छोटा सा वीडियो मैं जो समझाया आप लोग को अच्छा लगा है। और एक चीज़ मैं बताना भूल गया, रिवर्स गियर में हम कभी भी 10 किलोमीटर से ऊपर स्पीड में रिवर्स मत किया करो। इससे रिवर्स गियर के जो जो मैकेनिज्म है उसके ऊपर जोट जोर पड़ता है, तो उसको थोड़ा सा आप ध्यान में रखो, ठीक है। तो एक बार मैं लिख भी दिया आपको कौन सा स्पीड में कौन सा गियर में आपको गाड़ी को चलाना है। इससे भी और जो मैं जो स्पीड का जो कॉम्बिनेशन बताया इससे आपको गाड़ी का सबसे बेहतरीन माइलेज भी निकल के आता है। अगर मेरा बात नहीं मानते हो आप एक बार ट्राई करके देखो मैं जो बता रहा हूँ, ठीक है। अगर फिर भी आपका माइलेज बढ़िया नहीं निकला तो फिर आप कमेंट करके बताना, और अगर अच्छा माइलेज निकला तो भी कमेंट करके बताना। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में बहुत ही जल्द और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।